English grammar chapter two sentences. Sentence क्या होता है बेटा? वाक्य, ठीक है। वाक्य सभी लोग आप लोग ने प्रीवियस क्लास में सेंटेंस के बारे में पढ़ा हुआ है। सेंटेंस के बारे में the sentence, a sentence is a group of word that make complete sense. Sentence क्या है? Group of word that make complete sense, शब्दों का समूह है, ठीक है। सेंटेंस वाक्य क्या है? शब्दों का समूह है जिसका कंप्लीट सेंस, मतलब कोई मीनिंग निकलता है, कोई सेंस निकलता है, कंप्लीट सेंस, वो आपका सेंटेंसेस कहलाता है। अगर कोई वाक्य दिया गया है उसका कंप्लीट मीन्स निकल रहा है, सेंस आ रहा है, तो वो आपका सेंटेंस कहलाता है, ठीक है। First, a sentence begins with a capital letter. कोई भी सेंटेंस का जो फर्स्ट लेटर होता है वो आपका कैपिटल लेटर होता है, हमेशा हम आपको बोलते रहते हैं। माई पेरेंट्स लव मी, ठीक है। एम जो माई में एम है ये आपका क्या है बेटा? कैपिटल है। क्या है? कैपिटल है। A sentence begins with a capital letter, ठीक है। सेंटेंस में सबसे पहले आपको फर्स्ट लेटर क्या होना चाहिए? कैपिटल चाहिए। Second, the train is late, train late है, सो द क्या है? टी क्या है? कैपिटल लेटर है, ओके। तो सेंटेंस के स्टार्टिंग का जो फर्स्ट लेटर होता है वो ऑलवेज कैपिटल होता है। Next, a sentence end with a full stop और अ क्वेश्चन मार्क। कोई भी सेंटेंस जब आपका एंड होता है, इसमें कोई भी वाक्य जब आपका ख़त्म होता है तो वहाँ पे फुल स्टॉप, फुल स्टॉप और क्वेश्चन मार्क लगता है, ओके। If a sentence से, यदि आप कोई सेंटेंस बोलते हैं समथिंग कुछ भी, it ends with a full stop, वो किस पे ख़त्म होता है बेटा? फुल स्टॉप पे। एंड किस पे होता है? फुल स्टॉप पे। Nidhi bought a new dress, Nidhi ने नई ड्रेस ली, ठीक है। ये क्या हुआ? फुल स्टॉप पे फिनिश हुआ, ठीक है। Ankit forgot many words, Ankit forgot में भूलना, ठीक है, कुछ शब्द को भूल रहा है, तो यहाँ पे वर्ड्स देखिए शब्दों को, यहाँ पे किससे एंड हो रहा है? फुल स्टॉप पे। स्टार्टिंग क्या है? कैपिटल लेटर से आपके फर्स्ट लेटर कैपिटल है और एंड क्या हो रहा है? फुल स्टॉप से हो रहा है। तो ये कुछ वर्ड्स होते हैं जो आपके एंड होते हैं फुल स्टॉप पे, okay. If a sentence ask a question, वो सेंटेंस जिसमें आप क्वेश्चन पूछे जाते हैं, it end with question mark, वो किस पे एंड हो, किसके साथ एंड होते हैं बेटा? क्वेश्चन मार्क के साथ। जैसे कैन यू स्पीक फ्रेंच, क्या आप फ्रेंच बोल सकते हैं, तो इसमें क्वेश्चन मार्क लगा है, तो ये आपका क्या है? क्वेश्चन पुटअप किया गया आपको। वेयर डू यू लिव, आप कहाँ रहते हैं, इसमें आपसे पूछा जा रहा है, क्वेश्चन किया जा रहा है, तो यहाँ क्वेश्चन मार्क लग रहा है, तो ये आपका क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं उसमें उस सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क लगता है, okay. Look, read and understand, इसको देखिए, पढ़िए और समझिए, ठीक है। Cheetah faster the animal is, क्या ये सेंटेंस का कोई मीन निकल रहा है? The largest Russia country in the world is, the China largest has population. These groups of word do not make a complete sense, so these are not sentence. In words, in sentence के कोई भी कंप्लीट सेंस नहीं निकल रहा, इसलिए ये आपके क्या बेटा? सेंटेंस नहीं है। So these are not sentences, ये आपके वाक्य नहीं है। Now read the following sentence, इन्हीं को फिर से रीड करते देखिए। Cheetah is the fastest, fastest animal, ठीक है, चीता बहुत तेज दौड़ने वाला एनिमल है, जानवर है। ये आपका सेंटेंस का मीन निकल रहा है, आप देख रहे हैं स्टार्टिंग भी कैपिटल लेटर से है, इन फुल स्टॉप भी है और इसका मीन भी निकल रहा है, ठीक है। जिन सब वाक्यों का कोई अर्थ निकलता है वो आपके वाक्य कहलाते हैं, ठीक है। Russia is the largest country in the world, Russia आपके वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट कंट्री है, okay. China has the largest population, China के पास क्या है? लार्जेस्ट पॉपुलेशन, बहुत ज़्यादा जनसंख्या है, ठीक है। तो जिन शब्दों, जिन वाक्यों का कोई मीन निकलता है, मतलब जिस कम, जिस सेंटेंस का कंप्लीट सेंस निकलता है वो आपके सेंटेंसेस कहलाते हैं। This group of words make a complete sense, so these are sentences, okay. Practice time 2.1, tick the sentence that make a complete sense. आप उन सेंटेंस को टिक करेंगे जिनके कंप्लीट सेंस निकलते हैं। आप इन सेंटेंस को रीड आउट करेंगे और अगर इनका कंप्लीट सेंस निकल रहा है तो आप टिक करेंगे, okay. Practice time 2.2, arrange these words so that they make sentence, do not add any new word. इसमें कोई भी ऐड, ऐड नहीं करना न्यू वर्ड्स, तो आप इनको राइट करेंगे, ओके। अरेंज करेंगे इन वर्ड्स को और इनका सेंटेंस कंप्लीट करेंगे।